हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel to the point home science में। फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका ये चैप्टर है। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक है जो कि आपके पेपर ऑफ व्यू की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो ये आपकी UP tgt PGT हो या एलटी UGC NET हो, अगर हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं एलटी और UGC NET की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सीधे सीधे इसको अरेंज करने के लिए पूछ लिया जाता है। ओके, क्या होता है तो इसमें अरेंज करने के लिए इस क्वेश्चन को बिल्कुल पूछ लिया जाता है सीधे सीधे। तो स्टेप को तो आपको याद रखना ही रखना है और साथ ही इसमें पूछा जाता है, सीधे सीधे बंद आता है आप लोगों का बनता है क्वेश्चन क्या बनता है तो इस पहला स्टेज क्या है चाइल्ड बर्थ का, दूसरे में क्या होता है, इस तरीके से बात यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं। तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो बिना वीडियो को स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करिएगा और साथ में एक कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको वीडियो कैसे लगा, आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं। ये बहुत बड़ा वाला आपसे रिक्वेस्ट है। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बिल्कुल फ्री में यहाँ पे आपके सभी एग्जाम की तैयारी Home science से होती है। ओके, तो चलिए हम देखते हैं हमें पढ़ना क्या है। तो पढ़ना हमें Stage of Child Birth की पढ़ना है। क्या पढ़ना है तो Stage of Child Birth पढ़ना है, यानी प्रसव की जो अवस्था होती है उसके बारे में आज यहाँ पे हमें डिस्कस करना है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए Stage of Child Birth की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो ये कितना होती है, प्रसव की जो अवस्था होती है वो क्या होती है, तो ये आपके होते हैं, स्टेप की बात करेंगे तो Stage of Child Birth तीन होते हैं। कौन होते हैं? मेन तीन होते हैं। फर्स्ट आप देख सकते हैं फर्स्ट स्टेज में क्या हो रहा है, तो फर्स्ट स्टेज में आपका क्या होता है, ओके, तो फर्स्ट स्टेज में आपका जो है डायलेशन एंड इन्फेक्स जो है इन्फेक्समेंट, ठीक, यहाँ पे आपका क्या होता है dilation and effacement of cervix, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है तो यहाँ पे जो सर्विक्स होता है, यानी कि जो आपका सर्विक्स हो गया, योनि हो गया, उसके जो है उसको डायलेशन करते हैं, यानी ऊपर ऊपर की जो भाग होती है वो टाइट होती है और नीचे के भाग खुलते हैं। स्टेज ऑफ डायलेशन, यानी यहाँ पे ये यल रहेगा और ये टी रहेगा, ठीक है। तो डायलेशन यानी कि ये विस्तारण की अवस्था होती है। क्या होती है? विस्तारण की अवस्था होती है। डिलेशन, सॉरी डिलेशन, ठीक है, डिलेशन एंड क्या होता है, डिलेशन एंड इनफेसमेंट। ओके, तो ये आ, डिलेशन और इन्फेसमेंट ये स्टेज क्या होता है? फर्स्ट होता है आपके विस्तारण की अवस्था। सेकंड अवस्था क्या होती है, सेकंड स्टेज क्या है, तो इसमें पुशिंग एंड बर्थ होता है। क्या होता है, तो इसमें पुशिंग एंड आपका क्या होता है, बर्थ होता है। ये इस स्टेज को क्या जा, कहा जाता है, तो स्टेज ऑफ इसको एक्सप्लूशन कहते हैं। क्या कहते हैं, एक्सप्लूशन यानी निष्कासन की अवस्था इसे कहा जाता है। क्या, तो निष्कासन की अवस्था होती है सेकंड स्टेज, जिसमें पुशिंग एंड बर्थ होता है, यानी कि पुश करते हैं और इसमें एक्सप्लूशन होता है। ओके, यानी विस्तारण की अवस्था, सॉरी निष्कासन की अवस्था होती है। और उसके बाद आपका थर्ड स्टेज जो होता है वो क्या होता है, तो थर्ड स्टेज में आपका जो होता है वो स्टेज ऑफ टोटल एक्सप्लूशन होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, एक्सप्ल-, एक्सप्लोशन जो होता है पूरा संपूर्ण यानी संपूर्ण निष्कासन की अवस्था होती है, टोटल एक्सप्लोशन यानी संपूर्ण निष्कासन की अवस्था। और इसकी इसी अवस्था को क्या कहा जाता है, delivery of the of the placenta also called after birth, यानी इसी अवस्था को बर्थ के बाद की अवस्था यानी प्लेसेंटा के बर्थ की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। Okay, delivery of the placenta also called after after birth. Okay, तो ये आपके थ्री स्टेज होते हैं किसके, तो ये चाइल्ड जो है बर्थ के होते हैं। चलिए यहाँ पे आप लोग देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा से आप लोगों के लिए हिंदी में भी रख दिया है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, हिंदी में भी है। प्रथम चरण क्या होता है, तो प्रथम चरण में जो होता है गर्भाशय ग्रीवा शिथिल हो जाती है और जिससे यह फैल जाती है और पतली हो जाती है। ठीक है, जो गर्भाशय का ये ऊपरी भाग होता है, इस भाग की बात हो रही, ये टाइट होकर क्या होता है, शिथिल हो जाती है। ठीक, और ये नीचे का भाग जो ये वाला पार्ट होता है ये फैलने लगती है। क्या होती है, पतली होकर ये यहाँ पतली हो रही है और यहाँ पे फैल रही है। ओके, ये फैल पहला स्टेज होता है जिसमें आप लोग क्या देखें, जिसमें डिलेशन एंड एक्सप्लो जो है जो है एफेसमेंट होता है। क्या होता है इसमें, डिलेशन एंड एफेसमेंट होता है, जो कि आपका क्या होता है, विस्तारण की अवस्था होती है। ठीक है, दूसरे स्टेज में यानी दूसरा चरण जो यहाँ पे होता है वो क्या होता है, तो दूसरे चरण में देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, दूसरे चरण में आपका क्या लिखा है, तो गर्भाशय के संकुचन की शक्ति में वृद्धि होती है और शिशु का जन्म होता है। इसमें क्या हो रहा है, तो इसमें पुशिंग एंड बर्थ होता है, वही। ठीक है, संकुचन में संकुचन हो रहा है और बर्थ हो रहा है। इसमें आप लोगों ने पहले देखा ही क्या था, तो पुशिंग एंड बर्थ था, स्टेज ऑफ the क्या था, एक्सप्लोशन था। ओके, यानी कि निष्कासन की अवस्था थी। उसके बाद आपका तीसरी अवस्था क्या थी, तो तीसरी अवस्था थी आपकी प्लेसेंटा को निष्कासित कर दिया जाता है, जिसे प्लेसेंटा यानी गर्भाशय से अलग होना कहते हैं।
ठीक है, जिसे आप लोगों ने क्या पढ़ा था, तो delivery of the placenta also called after birth. ठीक है, आफ्टर बर्थ के बाद यानी कि ये गर्भ बर्थ होने, चाइल्ड का बर्थ होने के बाद प्लेसेंटा की जो डिलीवरी होती है या प्लेसेंटा जो होता है उसे गर्भनाल जिसे बोला जा सकता है। गर्भनाल को गर्भ से जो है, जैसे आपका गर्भनाल हो गया, उसमें जो और भी झिल्लियाँ होती हैं, जो रक्त होते हैं, इन सबको बाहर निकालने की यानी कि संपूर्ण निष्कासन की अवस्था होती है। ओके, यहाँ पे देखिए इंग्लिश में भी लिखा है, आप लोग यहाँ देख सकते हैं। The cervix रिएक्स जो है relax and continues to the dilation and think out. Okay, तो ये आपका होता है, आप लोग इसमें देख सकते हैं इंग्लिश वाले बच्चे। चलिए अब हम लोग यहाँ पे पूरे विस्तार से देखते हैं कि पहली पहली अवस्था मैंने क्या बताया था। तो पहली अवस्था विस्तार की अवस्था होती है, ये बी है। ओके, पहली अवस्था हमने विस्तार की अवस्था, तो इसमें स्टेज ऑफ the dilation, ठीक है, स्टेट जो है स्टेज ऑफ the dilation होता है, जो कि इसमें क्या है, प्रथम अवस्था, आ, प्रथम प्रसव, प्रश्न नहीं होगा ये, कहीं कहीं टाइपिंग पे मेरे से ही मिस्टेक हो गया है, इसके लिए सॉरी। तो पहला स्टेज हमने आपको क्या बताया, तो स्टेज ऑफ डिलेशन होता है, जिसमें कि आपके विस्तार की अवस्था होती है, जो कि प्रथम अवस्था प्रसव, ठीक है, ये सब प्रसव होगा, प्रसव, ठीक है। तो यहाँ पे ये ये सारे जितने भी हैं सब प्रसव ही होंगे। ये थोड़ा से हमसे टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका प्रसव और ये भी आपका क्या होगा, प्रसव। पर देखिए प्रथम प्रसव या आ, या आप कह सकते हैं जो है अवस्था, जो ये पहली अवस्था होती है, प्रसव दर्द के प्रारंभ होने से योनि के विस्तारण विस्तारण के अंत तक रहती है, इसीलिए इस अवस्था को विस्तारण की अवस्था कहते हैं। क्या कहते हैं, इसीलिए इस अवस्था को विस्तारण की अवस्था कहते हैं। अब देखिए प्रसव की प्रथम अवस्था का संकेत निम्न बातों से मिलता है। जब प्रथम अवस्था प्रारंभ होती है तो उस समय कौन सी बातें देखने को मिलती हैं, ओके, ठीक है, तो कौन कौन सी होती हैं, तो पहले होता है क्या, सबसे पहले क्या होता है, योनि मार्ग से रक्त मिश्रित श्लेष्मा का निष्कासन होने लगता है, कमर दर्द तथा दर्द युक्त गर्भाशय संकुचन।
और एमनियोटिक द्रव का निष्कासन शुरू हो जाता है, यानी जो आ, उसमें एमनियोटिक जो द्रव होते हैं वो निष्कासित होने लगते हैं। ओके, उसके बाद आप लोग आगे देख सकते हैं, प्रसव की प्रथम अवस्था में गर्भाशय की मांसपेशियों में संकुचन होता है, जिससे उदर के उधर नहीं उदर यानी पेट के कमर के नीचे हिस्से में दर्द प्रारंभ हो जाता है। प्रत्येक गर्भाशयिक पेशीय संकुचन के साथ भ्रूण का सिर नीचे योनि की ओर आने लगता है। पेशीय संकुचन से गर्भाशय का ऊपरी भाग कठोर हो जाता है तथा निचला भाग कोमल होकर फैल जाता है। अतः यह अवस्था योनि योनि प्रसारण की अवस्था या फैलाव की अवस्था होती है। ओके, तो पहला अवस्था कैसी होती है? तो इसमें प्रथम अवस्था क्या होती है? गर्भाशय की मांसपेशियों में संकुचन होता है, जिससे उसके उदर यानी पेट के पीछे जो होता है, कमर के पीछे हिस्से में दर्द प्रारंभ हो जाता है। और प्रत्येक यानी जितनी बार गर्भाशय रुक रुक के होता है, तुरंत तुरंत नहीं होता है, तो जो गर्भाशयिक पेशीय संकुचन के साथ भ्रूण का सिर नीचे योनि की ओर आने लगता है और पेशीय संकुचन से गर्भाशय का ऊपरी भाग कठोर हो जाता है तथा निचला भाग कोमल होकर क्या होता है, फैल जाता है। हमने आपको ऊपर दिखाया था। देखिए प्रथम अवस्था पुनः तीन होते हैं। प्रथम अवस्था क्या होते हैं? पुनः तीन होते हैं। तो प्रथम अवस्था के तीन और अवस्था होती है, उसको हम लोग देख लेते हैं। पहली अवस्था देखिए, अर्ली क्या होती है? अर्ली अर्ली लेटेंट स्टेज, इसे क्या कहते हैं? तो इसे अर्ली लेटेंट स्टेज कहते हैं। इसमें क्या होते हैं? निम्न लक्षण होते हैं। ग्रीवा चार से पाँच सेंटीमीटर खुल जाता है। ग्रीवा यानी कि जो योनि मार्ग होता है ये कितना होता है? ये आपका चार से पाँच सेंटीमीटर खुल जाता है। और दूसरा पॉइंट क्या है? तीन से दस इसका समय जो होता है, इसका समय बताया गया है तीन से दस घंटे का समय होता है। यानी कि इसको जो अर्ली जो आपका अर्ली स्टेज होता है, इसमें क्या होता है? ग्रीवा जो होता है ये चार से पाँच सेंटीमीटर खुलता है और इसमें इसका जो समय होता है यानी बहुत धीरे धीरे दर्द होता रहता है, होता रहता है। जो गर्भवती स्त्री होती है वो ऐसे ही रहती है। इसमें इस स्टेज में क्या होता है, अस्पताल जाने की आवश्यकता नहीं होती है, वो घर ही पे रहती है। इस स्टेज में वो घर ही पे रहती है, उसे अस्पताल जाने की महसूस नहीं होती। बहुत लोगों को एक दिन पहले से दर्द शुरू हो जाता है, दूसरे दिन डिलीवरी होती है। तो इस तरह का ये दर्द होता है, तीन से दस घंटे का समय होता है। ठीक है, पानी का आना, वाटर जो है ब्रेक, वाटर ब्रेक, ठीक है, तो पानी आना प्रारंभ हो जाता है। ठीक, तो ये अर्ली जो आपका अर्ली जो था स्टेज था, ठीक, क्या था? अर्ली स्टेज था। तो इसमें या लेटेस्ट स्टेज या अर्ली स्टेज जो था ये आपका कितना होता है, तो ये याद रखिएगा, ये समय पूछा जाता है, ये होता है तीन से दस घंटे का। उसके बाद दूसरा है जो आपका एक्टिव फेज, फेज, ठीक है, क्या है तो आपका एक्टिव फेज जो है फेज है, तो एक्टिव फेज में जो सर्विक्स होता है यानी योनि होता है, ये कितना खुलता है, ये चार से, अब इसकी साइज बढ़ जा रही है, यहाँ पे चार से सात सेंटीमीटर खुल जाता है। और ये घंटा कितने समय का होता है तो तीन, तीन से छः घंटे का समय ये वाला होता है जो एक्टिव फेज होता है। ओके, और पेन जो है पेन होना शुरू कर देता है, क्या कर देता है तो कमर के पीछे जो है पेन होना शुरू कर देता है, कमर के पीछे जो है पेन होना शुरू हो जाता है, यानी दर्द होना शुरू हो जाता है कमर के पीछे दूसरे एक्टिव फेज में, ठीक है। अब दूसरा जो है, तीसरा जो होता है ट्रांसलेशन फेज, फेज, ठीक है, तो इसमें सिर्फ जो आपका क्या होता है तो इसमें सर्विक्स जो होता है यानी योनि जो होती है, अब इसकी साइज़ कितनी हो जाती है, आठ से दस सेंटीमीटर हो जाती है। क्या हो जाती है, आठ से दस सेंटीमीटर हो जाती है। और जो बेबी का बॉडी हेड होता है ये मूव होने लगता है, मूव डाउन होकर कहाँ जाता है, फॉरवर्ड, जो वजाइना, ठीक है, वजाइना की तरफ, यानी कि बेबी इस तरह से गर्भ में है, ऐसे है, तो ये इस तरह से मूव होकर इसकी जो बेबी की सिर होती है वो वजाइना की यानी योनि की तरफ आ जाती है, ठीक है। किसमें, तो इस स्टेज में ये कितना समय इसका होता है ट्रांसलेशन फेज का, तो ये होता है लास्ट का बीस मिनट होता है। कितना, तो सिर्फ और सिर्फ इसका बीस मिनट होता है। तो ये भी आपके प्रथम स्टेज का क्या था, तीन प्रकार थे, जो कि यहाँ पे आप चित्र के हिसाब से देख सकते हैं। इसमें कितना पहले में कितना घंटा लग रहा था, तो तीन से दस घंटे का समय होता है, जिसमें कि आपका ये साइज पहले एक सेंटीमीटर, दो, तीन, चार, इस तरह से ये बढ़ते हुए, ठीक है, बढ़ते हुए आप लोग देख सकते हैं। डायलेशन स्केल है ये, डिलेशन, ठीक है, डिलेशन स्केल जो आपका है, डिलेशन स्केल को आप देख सकते हैं इस तरीके से ये पहले इतना खुलता है, इतना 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 खुलते खुलते जब ये दस सेंटीमीटर आ जाता है तो ये आपका राइट होता है और इतने से बच्चा जो है बाहर आ जाता है, यानी कि आपका जो योनि मार्ग होता है वो दस सेंटीमीटर खुलकर इतना जब आ जाता है तो आराम से वो क्या होता है, बच्चा बाहर आ जाता है, ठीक है। इस चित्र में भी आप डिलेशन स्केल होता है, ये डॉक्टर का होता है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। इस स्केल में भी बहुत इजीली से आप देख सकते हैं। इसमें देखिए फर्स्ट जो है टू फिंगर के बराबर होता है, सेकंड में फोर सेंटीमीटर की बात जब की जाएगी तो ये थोड़ा सा देखिए यहाँ पे फिंगर आपका ये फैला हुआ आ जाता है इस तरीके से। उसके बाद ये यहाँ पे सिक्स, जब थोड़ा से ये क्या हो रहा है सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर्स हो रहा है, तो ये कितना हो रहा है, ये इतना फिंगर फैल जा रहा है। और दस सेंटीमीटर में पूरा ये आप अपने फिंगर को जितना फैला सके उतना ये फैल जाता है और इतने से बच्चे बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, वही चीज़ यहाँ पर भी बताया गया है।
पहले इतना खुलता है, फिर थोड़ा से बढ़ता है, फिर इतना खुलता है। ये 10 सेंटीमीटर ये खुला हुआ है, ये वाला पार्ट जो है 10 सेंटीमीटर खुला हुआ है, जिससे बच्चा आराम से इजीली डिलीवरी हो जाता है। ओके, तो ये स्टेज होता है आपका फर्स्ट होता है कौन सा, तो फर्स्ट स्टेज होता है चाइल्ड बर्थ का, जिसमें कि आप लोगों ने तीन देखा। कौन कौन सा देखा, एक आपने अर्ली देखा, अर्ली स्टेज देखा, दूसरा आपने एक्टिव फेज देखा और तीसरा आपने ट्रांसलेशन फेज देखा। अब हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, कौन सा, देखिए प्रथम, अब प्रसव की, आ, जो है प्रसव की प्रथम अवस्था के दौरान योनि मार्ग का समान अवस्था में केवल 1 से 25 सेंटीमीटर ही खुल पाता है। इतनी फैलाव में शिशु का सिर आसानी से बाहर निकल जाता है। ओके, क्या होता है, आसानी से सिर बाहर निकल जाता है। अब नेक्स्ट हमारा जो होगा सेकंड अवस्था, यानी प्रसव की द्वितीय अवस्था जो होती है वो आपका क्या होता है, तो सेकंड अवस्था आपकी क्या होती, ठीक है, सेकंड अवस्था हमने आपको क्या बताया, तो सेकंड अवस्था आपकी होती है निष्कासन की अवस्था, जिसे स्टेज ऑफ एक्सप्लूशन की अवस्था कहा जाता है, यानी कि निष्कासन की अवस्था होती है। यह अवस्था क्या होती है, यह अवस्था योनि के पूर्व विस्तारण से शिशु के गर्भ से बाहर आना है। माँ के जो शिशु है माँ के गर्भ से बाहर आता है, अतः इस अवस्था को निष्कासन की अवस्था कहते हैं। ओके, निष्कासन की अवस्था कहते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे एक्सप्लूशन स्टेज में बच्चा क्या हो रहा है, योनि मार्ग से ये यहाँ से क्या हो रहा है, बाहर आ जा रहा है। ठीक है, तो ये आपका होता है, इसमें निष्कासन की अवस्था होती है। इसकी अवधि कितनी होती है, यानी कि बच्चा गर्भ से बाहर आने की दूसरी अवस्था जो होती है वो कितनी होती है, तो ये आपकी होती है इस अवस्था में, इस अवस्था की अवधि जो होती है प्रथम, प्रथम जो प्रसव होता है, प्रथम जो प्रसव होता है एक से दो घंटे लगते हैं। यानी अगर किसी को पहला बच्चा हो रहा है तो उसमें जो समय लगने वाला होता है वो समय एक से दो घंटे का होता है। लेकिन उसके बाद अगर कोई बच्चा हो रहा है, ये जो स्टेज हम आपको बता रहे हैं ये नॉर्मल के लिए होता है, ठीक है, नॉर्मल डिलीवरी जो होती है उसके लिए होता है। तो ये जो होता है, ये जो पहली आ, बच्चा होता है, पहला बच्चा होता है उसमें दो, एक से दो घंटे लगते हैं। लेकिन बहुप्रसव जो होता है, यानी बहुत सारे बच्चों के बाद एक के बाद कोई और भी बच्चा हो रहा है तो सिर्फ और सिर्फ आपका आधा घंटा लगता है। कितना? आधा, आधा घंटा का समय लगता है। ओके, तो ये आपका सेकंड स्टेज था। अब आपका आता है कौन सा, तो आपका आता है यहाँ पे तीसरा, यानी प्रसव की तृतीय अवस्था। ये क्या होती है, तो पूर्ण निष्कासन की अवस्था। क्या होती है, तो पूर्ण निष्कासन की अवस्था। ठीक है, तो इसमें पूर्ण निष्कासन की अवस्था में आप लोग देखेंगे क्या अवस्था, ठीक है, तो पूर्ण निष्कासन की अवस्था या अवस्था शिशु जन्म के बाद प्लेसेंटा तथा प्लासेंटा तथा झिल्लियों, ये है आपकी, ठीक है, झिल्लियों के पूर्ण निष्कासन तक रहती है। क्या होता है? तो यह अवस्था शिशु के जन्म के बाद जो प्लेसेंटा होती है, जो झिल्लियाँ होती है, उसके पूर्ण निष्कासन तक रहती है। यह अवस्था गर्भाशय की सफाई की अवस्था होती है। ठीक है, क्या होती है? तो ये गर्भाशय की सफाई की अवस्था होती है। ठीक है, ये अवस्था है, व्यवस्था नहीं। जब शिशु का जन्म हो जाता है तो प्लेसेंटा प्लेसेंटा पृथक पृथक हो जाने के बाद रक्त प्रवाह तेज हो जाता है। ठीक है, यानी कि प्लेसेंटा अलग हो जाता है जब शिशु से, तो वो उसकी रक्त प्रवाह उसमें तेज हो जाती है और वो क्या होता है, सब बाहर आ जाता है। क्या हो जाता है, तेज हो जाती है और नाभि नाल जो होती है लंबी होकर, आगे देख सकते हैं, तो तेज होने के बाद क्या हो रहा है, जो नाभि नाल है वो लंबी हो जाती है और लंबी होकर लंबी होकर लगभग, ठीक है, लगभग एक सेकंड रुक जाइए, नाभि नाल जो है लंबी हो जाती है और गर्भाशयिक, ये गर्भाशयिक है यहाँ पे, गर्भाशयिक संकुचन से लगभग 10 से 15 मिनट में सभी पदार्थ जैसे अपारा हो गया, ठीक है, अपारा हो गया, गर्भ नाभि नाल हो गया, श्लेष्मा हो गया, रक्त हो गया, ये सभी बाहर आ सक आ जाते हैं। क्या होते हैं, ये सभी बाहर आ जाते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी यहाँ पे प्लेसेंटा हो गया, एम्बिलिकल कॉर्ड हो गया, ये सब क्या हो रहे हैं, गर्भ से बाहर आ जा रहे हैं। ठीक, क्या हो रहे हैं, तो गर्भ से बाहर आ जा रहे हैं। इसे प्लेसेंटा स्टेज के नाम से भी जाना जाता है, यानी संपूर्ण निष्कासन। यहाँ पर भी देख सकते हैं प्लेसेंटा हो गया आपका, ठीक है, सर्विक्स हो गया, एम्बिलिकल कॉर्ड हो गया आपका, तो ये सब क्या हो रहा है, इन सब की डिलीवरी हो रही है, यानी ये गर्भ से साफ हो रहा है, यानी संपूर्ण क्या हो रहा है, संपूर्ण सफाई हो जा रही है। तो ये आपका क्या मैंने आपको बताया यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको जो पढ़ाया है वो आपका क्या था, तो stage of child birth को बताया है, जो कि हमने बहुत अच्छे से आपको पूरे इमेज के साथ आपको समझाने की कोशिश की है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो एक बार मैं फिर से कह रही हूँ कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, एक शेयर करिएगा, हो सके तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक जो आपका होगा, नेक्स्ट टॉपिक आप लोगों को होगा प्रसव के प्रकार, टाइप्स ऑफ डिलीवरी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो वो वीडियो भी मिस मत करिएगा, क्योंकि वो भी इसके बाद आप लोग को तुरंत वो मिल जाएगा और वो भी आपके पेपर ऑफ व्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग उसको भी मिस ना करिएगा। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।